नमस्कार, मैं हूँ शेफाली और दखल न्यूज के चर्चाएँ खास में आपका स्वागत है। मेरे साथ हैं इस वक्त छतरपुर से भाजपा के पिछड़ा वर्ग के जिलाध्यक्ष अवधेश यादव जी।
दखल न्यूज को बहुत बहुत धन्यवाद और शेफाली जी नमस्कार।
युवा मोर्चा से ये जुड़े हुए हैं भाजपा के साथ। अवधेश जी से हम जानेंगे कि इस वक्त पिछड़ा वर्ग के वोटरों का असर क्या रहेगा और किस करवट बैठेगा पिछड़ा वर्ग। अवधेश जी, पहला सवाल तो मेरा सीधे सीधे ये है।
जी आपको जैसा कि आपने कहा कि भाजपा पिछड़ा वर्ग मोर्चा पार्टी ने मुझे जो जिम्मेदारी जिलाध्यक्ष की दी है, तो मेरे द्वारा पूरे ज़िले में बूथ स्तर तक जो हमारी पार्टी की गाइडलाइन है और जो पिछड़ा वर्ग मोर्चा अभी तक मंडल तक था, उसको हमने पूरा प्रयास किया है कि बूथ स्तर तक हमने अपनी कार्यकारिणी का पिछड़ा वर्ग मोर्चा की गठित की है। पूरे ज़िले में छः विधानसभा हैं, छः विधानसभा में भी मैंने सभी समाजों में, यादव समाज करीब छतरपुर ज़िले में डेढ़ लाख है, इसके बाद कुशवाहा समाज करीब नब्बे हज़ार है और पटेल समाज सत्तर अस्सी हज़ार है, सत्तर अस्सी हज़ार राजपूत है। ऐसा करीब करीब साठ परसेंट वोटर ओबीसी का है। तो मैंने हर समाज को लेकर के, चाहे मेरी जिला कार्यकारिणी देखिए या मंडल की, सभी समाजों का प्रतिनिधित्व हमने, चूँकि जब मैं जिलाध्यक्ष बना तो मुझे लगा कि मैं हमेशा सर्व समाज के बीच में काम कर रहा हूँ, चूँकि मैं हमेशा विद्यार्थी परिषद से, मैंने छात्र राजनीति से, अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद से कार्य किया है।
मैं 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 अवधेश जी यहाँ पर रोकूँगी। अवधेश जी ने जैसा बताया कि वो सबके बीच में काम करते हुए आए हैं, लेकिन अचानक से आपको पिछड़ा वर्ग का जिला अध्यक्ष बना दिया गया।
जी, चूँकि मेरा छात्र राजनीति रही, मैं महाराजा महाविद्यालय में जब छात्र संघ का अध्यक्ष बना तो उसमें भी सब लोगों के बीच में काम किया और हमेशा फिर जनपद का अध्यक्ष बना और हमेशा युवा मोर्चा वगैरह में सभी जगह लगातार मैं सन 2002 से विद्यार्थी परिषद से लेकर के और युवा मोर्चा और किसान मोर्चा, सभी मोर्चों में काम करने का मुझे जो पार्टी ने दायित्व दिया है उसका पूरा पूरा ईमानदारी से मैंने काम किया। तभी पार्टी ने माननीय भारतीय जनता पार्टी के यशस्वी प्रदेश अध्यक्ष हैं हमारे, जो हमारे ये हम लोगों का सौभाग्य है कि वहाँ से सांसद हैं माननीय विष्णु दत्त शर्मा जी, तो उन्होंने मुझे कहा कि ओबीसी मोर्चा का जिला अध्यक्ष बनना है। मैंने कहा भाई साहब मुझे सीमित, चूँकि मैं सभी लोगों के बीच में हमेशा जनप्रतिनिधि रहा हूँ और सब लोगों के बीच में काम किया है, तो उन्होंने कहा नहीं, आप चूँकि इस हमेशा युवाओं के बीच में रहते हो, सभी सामाजिक कार्यों में भी हमेशा दिख, दिखते हो, तो आपको इस जो लोग नहीं जोड़ पा रहे हैं उनको जोड़ने का काम करना है। तो उनकी जो हमारी उनके जो नेतृत्व है उनकी ऊर्जा का पूरा उपयोग किया और पूरी तरीके से मैंने पूरे ज़िले में जिस तरीके से आप मेरे कोई भी कार्यक्रम देखिएगा, जब मैं पिछड़ा वर्ग मोर्चा का जिला अध्यक्ष बना तो करीब करीब दो ढाई सौ गाड़ी मतलब आठ से दस हज़ार लोग पूरे यात्रा में सुबह सात बजे से लेकर के रात्रि में दस बजे तक रहे और पार्टी के पूरे नेता थे। तो करीब बीसों जगह स्वागत, तुलादान मतलब बहुत ऐसे कार्यक्रम हुए।
ये मैं आपसे एक चीज और पूछना चाहूँगी, युवा मोर्चा से आप काफी लंबे समय से जुड़े रहे, तो अब जो राजनीति आपकी है, जो सिनेरियो अभी है, उसमें उसका कितना लाभ आपको मिल पाता है?
नहीं, युवाओं का चूँकि मैं छात्र महाराजा कॉलेज में जब प्रेसिडेंट था उस समय दस हज़ार करीब करीब वहाँ स्टूडेंट थे। आज मैं जब भी जिस गाँव में जाता हूँ तो वहाँ निश्चित तौर पर हर गाँव में कोई ना कोई पाँच से दस लोग मिलते हैं मुझे और वो कहते हैं भाई साहब जब आप कॉलेज में प्रेसिडेंट थे तब मैं आपके साथ पढ़ता था, मैं उस समय कॉलेज में फर्स्ट ईयर में था, कोई कहता है मैं फाइनल में था, तो उसका लाभ वो तत्काल हमसे जुड़ते हैं। आज ऐसी स्थिति है कि कोई भी बूथ में कोई भी गाँव में ऐसा व्यक्ति नहीं है जो हमसे जानता ना हो और हमसे प्रभावित ना हो रहा हो। तो आज वो भारतीय जनता पार्टी के हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री narendra modi जी हैं, आज गरीब लोगों की जिस प्रकार से चिंता की है, आपने देखा होगा कि जो पहले दो दो आवास मिलते थे, आज एक एक गाँव में डेढ़ सौ और दो सौ ढाई सौ आवास मिल रहे हैं। तो लोग ऑटोमेटिक जुड़ रहे हैं, बस सिर्फ उनको वहाँ तक बताने की आवश्यकता है। तो जो हमारा पिछड़ा वर्ग नहीं थोड़ा बहुत दूरी था, उसको हमने पूरा प्रयास किया है और युवा थे।
आ, आपने पिछड़ा वर्ग साधा, ये हम मान रहे हैं, लेकिन आ, कहीं ना कहीं kamalnath जी ने भी अभी पिछड़ा वर्ग साधने की भरपूर कोशिश की, वहीं शिवराज जी ने पिछड़ा वर्ग साधने की कोशिश की, लेकिन पिछड़ा वर्ग किसके साथ है और अब जो चुनाव है उसमें पिछड़ा वर्ग किस करवट बैठने वाला है, मेरा ये सवाल।
क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने हमेशा पिछड़ा वर्ग के साथ रही है और हमेशा पिछड़ा वर्ग को नेतृत्व दिया है। kamalnath जी क्या करते हैं, केवल पाँच साल में कुछ समय चुनावी वर्ष जब आता है तब वो अन्य समाजों की बैठकें करते हैं, चाहे वो यादव समाज हो या अन्य समाज हो, लेकिन नहीं। और भारतीय जनता पार्टी पूरे पाँच वर्ष काम करती है, क्योंकि चुनावी चुनाव तो अभी है 2023 में, हम जब से बने हैं 2021 से जिला अध्यक्ष, तब से एक एक बूथ में काम कर रहे हैं। तब से यादव समाज की बैठक कर रहे हैं, कुशवाहा समाज की बैठक कर रहे हैं, पटेल समाज की बैठक कर रहे हैं, राजपूत समाज की बैठक कर रहे हैं, नामदेव समाज की बैठक कर रहे हैं, रजक समाज की बैठक कर रहे हैं। जितनी भी हमारे यहाँ समाजों की बहुलता है, उन समाजों के बीच में, उन समाज के मुखिया से, उन समाज के युवाओं से, क्योंकि आज की डेट में आप देख रहे होंगे कि युवा बहुत सक्रिय है। सोशल मीडिया में युवाओं के आप देख रहे होंगे कि हर व्यक्ति कहीं ना कहीं उस पर कमेंट करता है। तो युवाओं के बीच में अपनी बात रखना और युवाओं के बीच में अपनी व्यवहार बनाना, उनके साथ सतत संपर्क रखना, क्योंकि उनको लगता ही नहीं है कि हम किसी बड़े नेता या कोई ऐसे बल नहीं, उनको एक मित्रवत संबंध है। तो जो भी व्यक्ति है, पूरा वर्ग पूरा जो प्रयास किया है कि ज़्यादा से ज़्यादा अपना पिछड़ा वर्ग लोग भारतीय जनता पार्टी से जुड़े और आज इसका रिजल्ट भी अपन को 2023 में मिलेगा।
अच्छा अच्छा पिछड़ा वर्ग पार्टी से जुड़े और चूँकि आपका वहाँ पर आप काफी लंबे समय से काम कर रहे हैं, तो आपकी सीट पर इस वक्त आपको क्या लगता है कि जो टिकट वितरण होना है, तो कहीं उम्मीद आपको है कि आपको भी टिकट मिल सकता है?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी का एक आम कार्यकर्ता होने के नाते हमारा तो यह है, भारतीय जनता पार्टी जिसके जिसको प्रत्याशी बनाएगी हम उसके साथ खड़े होंगे।
मांगने का अधिकार सबको है। अगर भारतीय जनता पार्टी को लगेगा कि युवाओं को मौका देना है और एक चूँकि अपन ने लगातार तेईस वर्ष से विद्यार्थी परिषद से लेकर के और आज युवा मोर्चा, किसान मोर्चा मैंने बताया और आज पिछड़ा वर्ग मोर्चा का नेतृत्व कर रहा हूँ, तो पार्टी को अगर लगेगा कि युवाओं को देना है तो निश्चित तौर पर अपन भारतीय जनता पार्टी के लिए पूरे छः विधानसभा में काम करेंगे और भारतीय जनता पार्टी को अपन प्रयास करेंगे कि छः में छः विधानसभा भारतीय जनता पार्टी की।
आप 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 किस विधानसभा से अपनी दावेदारी कर?
नहीं, ये भारतीय जनता पार्टी तय करेगी।
ठीक है, आप आप
अगर भारतीय जनता पार्टी को जहां भी लगेगा कि अवधेश यादव हमारा कोई प्रत्याशी हो सकते हैं तो निश्चित तौर पर पार्टी जहां से कहेगी हम लोग चुनाव लड़ेंगे और जिसको प्रत्याशी बनाएगी उसके साथ हम लोग पूरी टीम, हमारी जो पूरे जिले की टीम है, करीब करीब दस हज़ार युवा हैं, उन युवा पूरे पूरी तरीके से पूरे ताकत से काम करेगा इस बार।
आप अपनी विधानसभा में लंबे समय से काम कर रहे हैं, आप ओबीसी वर्ग से हैं, तो कितना प्रतिशत वोट ओबीसी का जो है, जो पूरे चुनाव के रिजल्ट को ऊपर नीचे कर सकता है?
देखिए, पचपन से साठ परसेंट मैंने बताया कि छतरपुर जिले में आपने देखा होगा कि 2013 में भारतीय जनता पार्टी ने पाँच तीन लोगों को ओबीसी को टिकट दिए थे, तब भारतीय जनता पार्टी की पांच सीटें अपन जीते थे। पिछली बार कहीं ना कहीं थोड़ा इसका वो हुआ, कम हुई, तो थोड़े थोड़े दो दो एक एक हज़ार वोटों से पार्टी के प्रत्याशी चुनाव हारे। इस बार निश्चित तौर पर हम छः में छः चुनाव विधानसभा चुनाव जीतेंगे और पार्टी आ, हमारे चाहे वो प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan जी हों, आज उन्होंने जो लाडली बहना योजना है वो गांव-गांव की बहनें चिल्ला रही हैं कि हमारे शिवराज मामा ने बहुत अच्छा काम किया है। आज जो उन लोगों की चिंताएं थी एक एक हज़ार रुपये में गांव की बहनों के लिए पर्याप्त है कि जो खर्चे के लिए उनको मांगना पड़ता था, आज वो कह रही हैं कि हमारे लिए अब हम घर से आश्रित नहीं है, अगर हमारे छोटे मोटे जो खर्चे हैं वो हमारे शिवराज मामा पूरा कर रहे हैं। लाडली बहना हो, लाडली लक्ष्मी हो, कन्यादान, मुख्यमंत्री कन्यादान योजना हो, इतनी सारी योजनाएं हैं, प्रधानमंत्री जी के प्रधानमंत्री आवास हो, तो इतनी योजनाएं हैं, सिर्फ उन लोगों योजनाओं को घर घर तक हम लोगों ने जो पूरी तरीके से पाँच साल में काम किया है और उनको बताया है, तो निश्चित तौर पर इस बार भारतीय जनता पार्टी की पूर्ण बहुमत से सरकार बनेगी। और संगठन में हमारे जिस तरीके से प्रदेश अध्यक्ष माननीय विष्णु दत्त शर्मा जी ने ऊर्जा दी है, उस हिसाब से पूरा युवा पूरी अपनी ऊर्जा का उपयोग करके और पूरे जिले में हम लोग भारतीय जनता पार्टी की सीटें जिताएंगे।
बिल्कुल, लंबे समय से madhyapradesh के जो मुख्यमंत्री हैं वो भी ओबीसी वर्ग से ही आते हैं और अभी जैसा कि अवधेश जी ने बताया कि आधी आबादी को भी मुख्यमंत्री जी ने साध लिया है। लाडली बहना योजना, लाडली लक्ष्मी योजनाओं के साथ वो अपना काम कर रहे हैं। अवधेश जी खुद ओबीसी वर्ग से हैं, चुनाव साल चल रहा है, ऐसे में उम्मीद की जा सकती है कि अवधेश जी को जब टिकट मिलेगा तो वो सीट बड़ी आसानी से निकालेंगे। अवधेश जी।
जी, पार्टी जिसको भी, पार्टी एक कार्यकर्ता, पार्टी कभी कमल का फूल प्रत्याशी होता है। भारतीय जनता पार्टी में कोई व्यक्ति प्रत्याशी नहीं होता है, कमल का फूल प्रत्याशी होता है।
कर्नाटक में आपने देखा वहां नाटक हो गया, आ, बहुत कोशिश की जातिगत समीकरण बिठाने की, लेकिन वहां कमल का फूल काम नहीं कर पाया।
नहीं, भारतीय जनता पार्टी आपने देखा होगा कि आज uttarpradesh में आपने देखा कि वहाँ नगरीय निकाय में सत्रह के सत्रह मेयर भारतीय जनता पार्टी के हुए और हर जगह madhyapradesh में भी उपचुनाव भी हुए, madhyapradesh में नगरीय निकाय भी हुए, तो हम लोग पूर्ण बहुमत छतरपुर जिले में तो जिला पंचायत से लेकर के नगर पालिकाओं से लेकर के कई नगर पालिका तो हम निर्विरोध बने। तो भारतीय जनता पार्टी madhyapradesh 2023 में पुनः पूर्ण बहुमत से सरकार बनाएगी।
तो आप सुन रहे थे अवधेश यादव जी को, जिन्होंने दावा किया है कि इस बार 2023 में भारतीय जनता पार्टी पूर्ण बहुमत के साथ सरकार बनाने वाली है। अवधेश जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आप हमारे स्टूडियो में आए।
बहुत बहुत धन्यवाद।
ऐसे ही हमारे साथ जुड़े रहिए, हम आपसे फिर मुलाकात करते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।
madhyapradesh की महिलाओं के आर्थिक सशक्तिकरण के उद्देश्य से संवेदनशील मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan द्वारा मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना का उपहार सभी पात्र महिलाओं को दिया गया है। इसके तहत उन्हें प्रतिमाह एक हजार रुपए दिए जाएंगे। ये राशि सीधे उनके बैंक खातों में पहुंचाई जाएगी। योजना की प्रक्रिया बेहद सरल और निशुल्क है। योजना से जुड़ने के लिए बहनों को कहीं भटकने की आवश्यकता भी नहीं है।
10 जून को पहली किस्त बहनों के खाते में आ जाएगी, एक हजार रुपया की पहली किस्त।
योजना से जुड़ी अधिक जानकारी हेल्पलाइन नंबर zero seven double five two seven double zero eight double zero एवं website C M Ladli Behna dot M P dot G O V dot in पर प्राप्त की जा सकती है।
बढ़ चलो लाडली बहना।
वो खबरें जो आपके काम की हैं।
वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है।
हर आम और खास से जुड़े मसले,
हर मसले का सटीक विश्लेषण।
हम करते हैं सत्य का अन्वेषण। Dakhal News
आपके हक में।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।